BPSC maker के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज है 24 मई 2022 और आज के इस वीडियो में 23 और 24 मई 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे संपूर्ण जानकारी आपको दिया जाएगा। हालांकि इस श्रृंखला के जितने वीडियो channel पर अपलोड होते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं बिहार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, तो यहाँ पर रेगुलर बेसिस पर आप वीडियो देखकर अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। हालांकि कुछ दिनों से वीडियो रेगुलर नहीं आ पा रही थी, लेकिन अब ये वीडियो रेगुलर आपको channel पर मिलेगा। हम यहाँ पर बढ़ेंगे पिछले वीडियो के प्रश्न पे, जो प्रश्न हमने आपको पिछले वीडियो में पूछा था। ये प्रश्न था कि निम्नलिखित में से किस नाम से हाल ही में भोजपुरी का पहला ओटीटी ऐप लॉन्च हुआ है। ओटीटी का अर्थ होता है ओवर द टॉप। तो भोजपुरी का पहला ओटीटी ऐप किस नाम से लॉन्च हुआ? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। कंप्लीट जानकारी यहां से हमने आपको दिया था। तो पहला ओटीटी ऐप जो लॉन्च हुआ इसका नाम है चौपाल। तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा। और बिहार की प्रतियोगी परीक्षाएं जो खास करके 2022 में आयोजित होंगी, ऐसी परीक्षाओं के लिए एक बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का पीडीएफ लॉन्च हुआ है। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहां पर जाकर इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही साथ इस पीडीएफ फाइल को आप BPSC maker ऐप के थ्रू भी परचेज कर पाएंगे। हम यहाँ पर चलेंगे आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे, लेकिन उससे पहले बता दूं कि जो लोग अभी से 2022 में आयोजित होने वाले किसी भी प्रतियोगी परीक्षा जो खास करके बिहार में आयोजित होंगी, ऐसी परीक्षाओं की तैयारी में लगे हैं, तो करंट अफेयर्स की तैयारी आप यहां पर रेगुलर बेसिस पर बेहतर तरीके से या फिर कह सकते हैं सुनियोजित तरीके से कर सकते हैं, जिसमें कि बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सारी घटनाएं शामिल होती हैं। यहाँ पर एप्लीकेशन पर आपको दो पैकेज उपलब्ध है, आप यहाँ पर अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी पैकेज को बाय कर सकते हैं। और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जितने मंथ का आपका पैकेज होगा, अगर आपसे ज्वाइन करेंगे तो प्रीवियस उतना मंथ का भी मटेरियल आपको मिल जाएगा, यानी कि डबल फायदा यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। ये फिलहाल हिंदी भाषा में उपलब्ध है, जो लोग हिंदी में तैयारी कर रहे हैं तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं। हम चलेंगे आज की इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। आज के इस वीडियो का हमारा पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में खरीफ महाअभियान की शुरुआत की है? किस राज्य सरकार के द्वारा भी हाल ही में खरीफ महाअभियान की शुरुआत किया गया? राइट आंसर होगा बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार द्वारा खरीफ महाअभियान की शुरुआत हुई है। इस प्रश्न की कंप्लीट जानकारी आपको दे दूं कि हाल ही में बिहार सरकार ने खरीफ महाअभियान की शुरुआत की है। इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उनसठ रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया, यानी कि इसका जो शुरुआत हुआ ये उनसठ रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। और यह रथ हर जिले में घूम घूमकर किसानों को जागरूक करेगा और किसानों को आधुनिक खेती कैसे की जाए इसकी जानकारी दिया जाएगा। इसी उद्देश्य को लेकर अभी हाल ही में ये खरीफ महाअभियान की शुरुआत की गई मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा। और यहाँ पर अगर हम बात करें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की, तो आपको ध्यान रखना ये बिहार के बाईसवें मुख्यमंत्री हैं। बतौर मुख्यमंत्री हम गांधी मैदान में झंडा फहराने की बात करें तो इनके नाम एक रिकॉर्ड स्थापित है, या फिर कह सकते हैं इनके नाम एक रिकॉर्ड बना हुआ है कि गांधी मैदान में बतौर मुख्यमंत्री ये पंद्रह बार तिरंगा फहरा चुके हैं।
एक यहाँ पर यह ध्यान रखिए, इससे पहले जो ये रिकॉर्ड था ये बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह के नाम था, जिन्होंने 14 बार बतौर मुख्यमंत्री गांधी मैदान पटना में तिरंगा फहराया था। तो ये चीजें भी यहाँ से आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं बिहार के कृषि की, तो कृषि मंत्री से संबंधित प्रश्न भी आपके exam में पूछे जा सकते हैं कि वर्तमान में बिहार के कृषि मंत्री कौन है। तो वर्तमान में बिहार के कृषि मंत्री हैं अमरेंद्र प्रताप सिंह। ये जानकारी यहाँ से ध्यान रखिए। अब सारे विकल्प अगर हम नजर डालें, तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी। वर्तमान में बिहार में दो उप मुख्यमंत्री हैं, एक तो है तारकिशोर प्रसाद और दूसरी है रेणु देवी। और जो ऑप्शन नंबर डी में हमने अशोक चौधरी लिखा है, वर्तमान में अशोक चौधरी बिहार राज्य भवन निर्माण मंत्री हैं। तो ये भी यहाँ से आपको ध्यान रखना है। next होगा हमारा दूसरा प्रश्न। ये प्रश्न की हाल ही की घोषणा के अनुसार कब तक बिहार का पहला एक्सप्रेसवे बनकर तैयार होगा? ये घोषणा भी हाल ही में भी, और इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा वर्ष 2024 तक बिहार का पहला एक्सप्रेसवे बनकर तैयार होगा। Right answer option number A यानी कि 2024। आपको बता दूं कि बिहार का पहला एक्सप्रेसवे 2024 तक बनकर तैयार होगा, जिसकी कुल लंबाई 199 किलोमीटर होगी। अर्थात तो विकल्प में आपको लगभग 200 किलोमीटर भी देखने को मिल सकता है exam में। तो इस चीज को यहाँ पर एग्जैक्ट डाटा को ध्यान रखिए, लगभग 299 किलोमीटर इसकी लंबाई होगी, जो लगभग कह सकते हैं 2024 तक बनकर तैयार होगा बिहार का पहला एक्सप्रेसवे। अब ये कहाँ से कहाँ तक होगा ये जानकारी हम लोग देखेंगे। ये एक्चुअली में बात किया जाए तो दरभंगा से औरंगाबाद के बीच इसका निर्माण होगा, वो कंप्लीट जानकारी आगे लिखा गया है। आगे अगले पॉइंट में हमने ये लिखा है कि 6,927 करोड़ रुपए की राशि की लागत से बिहार में 199 किलोमीटर लंबी green Amas Darbhanga field expressway का निर्माण वर्ष 2024 तक पूरा किया जाएगा। ये दरभंगा कह सकते हैं green Amas Darbhanga field expressway है, जिसका निर्माण जो होगा ये औरंगाबाद से दरभंगा के बीच होगा। वो जानकारी यहाँ पे हमने लिखा कि ये एक्सप्रेसवे बिहार की कितने जिलों को कवर करेगा। तो बिहार के 7 जिले इससे जुड़ेंगे, इनमें है औरंगाबाद, गया, नालंदा, पटना, जहानाबाद, वैशाली और दरभंगा। ये 7 जिले ये बिहार के पहले एक्सप्रेस वे से जुड़ेंगे। कंप्लीट जानकारी यहाँ से जाने के इस तरह के प्रश्न आपको BPSC मेंस या फिर कह सकते हैं इंटरव्यू तक आपकी मदद कर सकता है। next होगा यहाँ पर हमारा तीसरा प्रश्न। ये प्रश्न की हाल ही में 22 मई 2022 को विश्व जैव विविधता दिवस मनाया गया। बताएं कि बिहार का पहला जैव विविधता या फिर कह सकते हैं बायोडायवर्सिटी पार्क किस जिले में है। प्रत्येक वर्ष 22 मई को विश्व जैव विविधता दिवस अर्थात बायोडायवर्सिटी दिवस माना जाता है। प्रश्न पूछा गया कि बिहार का पहला बायोडायवर्सिटी या फिर कह सकते हैं जैव विविधता पार्क किस जिले में है। इसकी कंप्लीट जानकारी कई बार हमने आपको दिया है। आपको बताया कि बिहार का पहला बायोडायवर्सिटी पार्क बिहार के अररिया जिले के कुशियार गांव में है। तो राइट आंसर होगा बिहार का अररिया जिला अर्थात ऑप्शन नंबर ए।
डिटेल जानकारी आपको दे दूं कि 22 मई को प्रत्येक वर्ष विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है और इसकी शुरुआत संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किया था। दरअसल वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने जैव विविधता के मुद्दे पर समझ और जागरूकता बढ़ाने के लिए इस दिवस को मनाने की घोषणा की थी। यानी कि इस दिवस की जो शुरुआत हुई थी ये वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा किया गया था। अब इस वर्ष 2022 में जो विश्व जैव विविधता दिवस मनाया गया, इसका थीम क्या है ये भी आपके exam में पूछे जाने की प्रबल संभावना है। आपको बता दूं कि वर्ष 2022 में इसकी थीम है सभी जीवन के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण, यानी कि सभी जीवन के लिए फिर कह सकते हैं सभी जीव के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण ही ये 2022 का थीम है। अब बिहार में जैव विविधता पार्क की बात किया जाए तो वर्तमान में बिहार में दो जैव विविधता या फिर कह सकते हैं दो बायोडायवर्सिटी पार्क हैं। पहला तो अररिया के कुशियार गांव में, जो कि आप यहाँ पर इमेज में भी देख सकते हैं, इसके अंदर एक रेस्टोरेंट बना हुआ है, वही रेस्टोरेंट का आप यहाँ पर इमेज देख रहे हैं। और दूसरा जो बिहार का जैव विविधता पार्क ये बिहार के गया जिले में, जबकि तीसरा का जो निर्माण प्रस्तावित है ये सुपौल जिले में इसका निर्माण किया जाएगा। लेकिन अभी आपको ध्यान रखना वर्तमान में बिहार में दो बायोडायवर्सिटी पार्क है। अब बिहार वाले मैप पर हम देखें अररिया, गया और सुपौल की स्थिति को आप यहाँ पर देख पाएंगे। ये पूर्णिया प्रमंडल के अंतर्गत ये अररिया जिला है और यहाँ पे सुपौल की स्थिति है। सबसे पहले बात कीजिए बिहार का पहला डाइवर्सिटी पार्क जो है ये अररिया में है, दूसरा का बात किया जाए तो दूसरा गया में है, जबकि जो तीसरा प्रस्तावित है ये सुपौल में प्रस्तावित है। इस तरह के चीजों को यहाँ से आपको ध्यान रखना है। आप यहाँ पर आगे वाले स्लाइड में देखेंगे कि बिहार में 9 प्रमंडल और 38 जिले हैं, जबकि उनचालीसवां जिला जो जो मतलब बनाने की घोषणा की गई थी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा। हालांकि ये सारी बातें कुछ दिन पहले चली थी, इसकी जानकारी हमने आपको दिया था कि बिहार पटना का जो एक क्षेत्र है बाढ़ का क्षेत्र या फिर कह सकते हैं बाढ़ क्षेत्र नाम ही है, और इस क्षेत्र को बिहार का उनचालीसवां जिला बनाए जाने की घोषणा की गई थी। हालांकि इसमें बहुत सारी प्रक्रिया अभी होंगी, हो सकता है ये बिहार का उनचालीसवां जिला बनाया जाए, तो इसकी जानकारी हम लोग आने वाले समय में देखेंगे अगर ये बन गया तो ठीक है। अब यहाँ पर हम इसे स्किप कर रहे हैं, हम चल रहे हैं आज के इस वीडियो के अगले प्रश्न पे। अगला है चौथा प्रश्न। ये प्रश्न है कि भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत और आधुनिक भारत का जनक कहे जाने वाले राजा राममोहन राय की हाल ही में कौन सी जयंती मनाई गई है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 250वीं जयंती अभी हाल ही में राजा राममोहन राय की मनाई गई। बहुत सारे प्रश्न यहाँ से आपके exam में बन सकते हैं, जो इंपॉर्टेंट है उसको यहाँ पर हमने इसमें शामिल करने का प्रयास किया है। आपको बता दूं कि हाल ही में 22 मई 2022 को भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत और आधुनिक भारत का जनक कहे जाने वाले राजा राममोहन राय की 250वीं जयंती मनाई गई। अगर इनके जन्म की हम बात करें तो 22 मई 1772 को इनका जन्म हुआ था और इनकी मृत्यु 27 सितंबर 1833 को 61 वर्ष की उम्र में हुआ था। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। 1833 को 61 वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ था। एक महत्वपूर्ण पॉइंट आपके exam में कई बार बने हैं कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया है या फिर किसके द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई।
ध्यान रखिए, राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी और इसकी स्थापना कब हुई थी ये तिथि आपके exam में बन सकते हैं कि 20 अगस्त 1828 को ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। एक महत्वपूर्ण जानकारी ये भी है सती प्रथा से संबंधित कि राजा राम मोहन राय के सहयोग से ही तत्कालीन ब्रिटिश भारत के गवर्नर लॉर्ड विलियम बेंटिक ने अठारह को बंगाल सती रेगुलेटिंग एक्ट पास किया था, या फिर कह सकते हैं बंगाल सती रेगुलेटिंग पास किया था और इसके माध्यम से पूरे ब्रिटिश भारत में सती प्रथा पर रोक लगा दिया गया था। यानी कि सती प्रथा पर जो रोक लगाया गया ये राजा राम मोहन राय के सहयोग से ही मतलब इसमें रोक लगाया गया था। उस समय तत्कालीन ब्रिटिश भारत के गवर्नर की बात करें तो लॉर्ड विलियम बेंटिक कह सकते हैं भारत के गवर्नर गवर्नर थे। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है, गवर्नर जनरल उस समय के थे लॉर्ड विलियम बेंटिक। और जो ये कानून जो पास हुआ था ये हुआ था अठारह में। अब चलेंगे आज की इस वीडियो के हम पांचवें प्रश्न पे। ये पांचवा प्रश्न है कि पीटर एल्बर्स को हाल ही में किस एयरलाइंस कंपनी का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है? प्रश्न है कि पीटर एल्बर्स को हाल ही में किस एयरलाइन कंपनी का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अर्थात इंडिगो। आपको विस्तृत जानकारी दे दूं कि पीटर एल्बर्स को हाल ही में गुरुग्राम स्थित भारतीय airline company InterGlobe Aviation Limited अर्थात इंडिगो के निदेशक मंडल में मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। आप यहां पर इंडिगो के फ्लाइट को देख सकते हैं, ये इंडिगो का फ्लाइट है और ये कह सकते हैं भारत की एक प्रमुख एयरलाइन कंपनी है। और अगर हम बात करें यहाँ पर पीटर एल्बर्स की तो वह 1 अक्टूबर 2022 को इंडिगो में शामिल होंगे और वह रोनोजॉय दत्ता की जगह लेंगे। तो ये भी आपके exam में बन सकते हैं। इससे पहले जो इंडिगो के मुख्य कार्यकारी अधिकारी थे या फिर कह सकते हैं जो अभी मौजूदा मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं इंडिगो के, ये हैं रोजो, रोनोजॉय दत्ता। ठीक है, ये ध्यान रखिए। अब यहाँ पे अगर हम इंडिगो की स्थापना की बात करें तो राहुल भाटिया इंडिगो एयरलाइंस के मालिक हैं, जिसकी स्थापना वर्ष 2006 में निजी कंपनी के रूप में की गई थी। ये भी जानकारी यहाँ से आप ध्यान रखें, 2006 में इंडिगो एयरलाइंस की स्थापना हुई थी और इसके जो मालिक हैं ये है राहुल भाटिया। next होगा छठा प्रश्न। ये प्रश्न के हाल ही में नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी ने कहा विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है? महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रेणी में आप इसे रख सकते हैं। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि माउंट एवरेस्ट पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया गया है नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी के द्वारा। आपको बता दूं कि हाल ही में नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी ने विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन माउंट एवरेस्ट पर स्थापित किया है, जो आप यहाँ पर इस इमेज में भी देख सकते हैं। इससे इतनी ऊंचाई पर स्थापित करने का उद्देश्य विभिन्न मौसम संबंधी घटनाओं को स्वचालित रूप में मापना है, जिस वजह से अभी हाल ही में इसकी स्थापना की गई विश्व के कह सकते हैं सबसे ऊंचे स्थान पर। ये ध्यान रखिए, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा। विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन यह स्थापित किया गया है नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी के द्वारा।
अब यहाँ पर अगला होगा सातवां प्रश्न। ये प्रश्न कि प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस 21 मई को माना जाता है और बताएं कि पहला अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब और कहां मनाया गया था। इंपॉर्टेंट है और इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा वर्ष 2005 में पहली बार ये दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस 21 मई को मनाया गया था। डिटेल जानकारी आपको दे दूं कि अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस हर वर्ष या फिर कह सकते हैं हर साल 21 मई को मनाया जाता है और ये पहली बार यह दिवस दिल्ली में 2005 में आयोजित किया गया था। और मुख्य रूप से हम चाय की बात करें तो यहाँ से प्रश्न आपके जो exam में बनते हैं कि चाय में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है, तो चाय में मुख्य रूप से कैफीन पाया जाता है और साथ साथ एक तत्व और भी पाया जाता है जिनका नाम है टैनिन। तो कैफीन और, और टैनिन नामक दो तत्व यहाँ पर मुख्य रूप से चाय में पाए जाते हैं और साथ ही चाय में एंटीजन भी पाए जाते हैं जो कि कह सकते हैं जो एंटीबैक्टीरियल क्षमता प्रदान करते हैं। तो ये सारी डिटेल जानकारी यहाँ से के, हालांकि ये वाला पॉइंट जो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा में पूछा गया है कि चाय में क्या पाया जाता है, तो मुख्य रूप से कैफीन और टेनिन पाया जाता है। जबकि अगर हम बात करें निकोटीन की, कई सारे लोग यहाँ पर कंफ्यूज करते हैं, निकोटीन जो पाया जाता है ये तंबाकू में पाया जाता है, ये यहाँ से ध्यान रखिए। अब यहाँ पे अगला होगा हमारा आठवां प्रश्न। ये प्रश्न कि हाल ही में फ्लाई एडल पहली ऐसी एयरलाइन कंपनी बनी जिसमें चालक दल से लेकर क्रू मेंबर तक सभी महिलाएं थी के साथ उड़ान भरी, यह किस देश की एयरलाइन है। यहाँ पे प्रश्न एक्चुअली में पूछा गया है जो चालक दल के साथ सभी क्रू मेंबर थे, सभी के सभी महिलाएं थे, जो भी हाल ही में उड़ान भरी है फ्लाई एडल एयरलाइंस ने, ये किस देश की एयरलाइन कंपनी है। ऐसा करने वाली ये पहली एयरलाइन कंपनी बनी है जो जिसका नाम है फ्लाई एडल। ये किस देश की एयरलाइन कंपनी है, यही यहाँ से पूछा गया है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सऊदी अरब। डिटेल जानकारी आपको दे दूं कि हाल ही में सऊदी अरब की एयरलाइन फ्लाई एडल एयरलाइन ने नई मिसाल पेश की है। इस फ्लाइट में चालक दल से लेकर क्रू मेंबर तक सभी महिलाएं रही। इसके साथ ही यह सऊदी अरब की उड़ान भरने वाली पहली ऐसी फ्लाइट बन गई जिसमें सभी सदस्य महिलाएं थी। यहाँ पर आप इस इमेज में भी देख सकते हैं। यह उड़ान राजधानी रियाद से जेद्दा के लिए थी। ये यहाँ से ध्यान के सऊदी अरब की राजधानी रियाद से जेद्दा के लिए यह उड़ान भरी गई थी और इस तरह से यह सऊदी अरब की पहली एयरलाइन कंपनी बनी जिसका नाम है फ्लाई एडल, जिनमें कि सभी जो मेंबर थे, जो कह सकते हैं चालक दल से लेकर के जो क्रू मेंबर, सभी के सभी महिलाएं थी। और ऐसी पहल करने वाला या फिर कह सकते हैं ऐसी सेवा देने वाला पहली एयरलाइन बनी है फ्लाई एडल, जो कि सऊदी अरब की है। हम यहाँ पर चलेंगे आज के इस वीडियो के नवे प्रश्न पे। ये प्रश्न के निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने 1 नवंबर 2022 को भारत का पहला सरकारी ओटीटी मंच शुरू करने का फैसला किया है? ये फैसला भी हाल ही में केरल सरकार के द्वारा किया गया। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अर्थात केरल। आपको बता दूं कि हाल ही में केरल सरकार ने 1 नवंबर 2022 को राज्य के स्वामित्व वाला ओवर द टॉप अर्थात ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च करने की घोषणा की है, ये ध्यान रखिए। अब यहाँ पे बात है केरल की, तो केरल से संबंधित कुछ पॉइंट है, जैसे केरल की राजधानी कहाँ है आप लोग जानते हैं तिरुवनंतपुरम इसकी राजधानी है। मुख्यमंत्री पिनरई विजयन है वर्तमान में, और राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान। केरल की बात आई है तो एक प्रश्न आपको बता दूं, अभी हाल ही में एक पक्षी एटलस की हमने चर्चा किया था जो कि केरल को दिया गया था। कुछ दिन पहले हमने इसकी जानकारी आपको इसी current affairs series के अंतर्गत प्रोवाइड किया था। अब यहाँ पर अगले पॉइंट में हम बात करेंगे ओटीटी की। ओटीटी की बात करें तो अभी हाल ही में भोजपुरी का पहला ओटीटी जो ऐप लॉन्च हुआ है ये चौपाल नाम से लॉन्च हुआ है, जिसकी जानकारी हमने कुछ देर पहले भी आपको दिया था। तो ये भी यहाँ से ध्यान रखिए, इसका फुल फॉर्म भी आपके exam में पूछे जा सकते हैं। इसका नाम होता है over the top. OTT platform basically होता क्या है, अगर हम बात करें ओटीटी प्लेटफॉर्म की तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है जिसके माध्यम से ऑनलाइन चीज़ें आपको स्ट्रीमिंग के माध्यम से प्रदान की जाती है, जैसे कि वेब सीरीज, मूवी हो गया, बहुत सारी चीज़ें होती है जो कि, या फिर कह सकते हैं क्लास वगैरह, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर इसमें सम्मिलित है। ऑनलाइन चीज़ें आपको प्रदान की जाती है, यही होता है ओवर द टॉप अर्थात ओटीटी। इसको आप डिटेल में भी जान सकते हैं, हालांकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस यहाँ पर इतनी सारी जानकारी जितना मैंने आपको दिया है बस इतना ही आपको याद रखना है। बहुत सारी चीज़ें ये होता है कि आप लोग अननेसेसरी चीज़ों को बहुत पढ़ लेते हैं। exam के लिए हमें सिर्फ उतनी चीज़ों को ही पढ़ना है जो हमारे exam में पूछे जाने की संभावना बनती है। आपको विद्वान नहीं बनना है। विद्वान जो लोग होते हैं वो लोगों को पूरा डिटेल पढ़ना होता है, मास्टर डिग्री होता है, पीएचडी वगैरह होता है, तो उतना हम लोगों को exam के लिए क्वालिफाई करने के लिए नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ उतना ही पढ़ना है। अगर आप exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिलेबस के अनुरूप ही आपको चलना पड़ेगा। देखिए, बहुत ज़रूरी ये भी हो जाता है कि आप जो चीज़ों को पढ़ रहे हैं आपको लिए उतना इंपॉर्टेंट ये भी है कि अननेसेसरी चीज़ों से बचें, सिर्फ और सिर्फ नेसेसरी चीज़ें ही पढ़ें, ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हम आगे बढ़ेंगे, आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दे दूँ कि सड़सठवें bpsc exam के लिए जो हमारा ऑनलाइन टेस्ट series चल रहा है ये कोर्स के तहत आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, जो कि आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको ऑनलाइन टेस्ट series उपलब्ध कराया गया, पचास प्रैक्टिस सेट है, यह फुल लेंथ प्रैक्टिस पेपर है विथ एक्सप्लेनेशन, इसका पीडीएफ फाइल भी आपको उपलब्ध होगा। और यहाँ पर संपूर्ण current affairs की आपकी तैयारी हो जाएगी। बहुत सारे मंथली current affairs के यहाँ पर आपको पीडीएफ मिलेंगे, bihar gk का संपूर्ण नोट्स मिलेगा, BPSC प्रीवियस ईयर पेपर मिलेगा, ये तमाम चीज़ें और भी कई सारे टॉपिक बेस्ड नोट्स है वो तमाम आपको bpsc maker ऐप पर मिलेगा। यहाँ पर एक ऑफर भी चल रहा है, तो ऑफर का लाभ उठाकर आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी तैयारी को नई दिशा दे सकते हैं। यहाँ पर जो हमारा ऑनलाइन टेस्ट series है, पचास प्रैक्टिस सेट है, इसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का सही तरीके से आप आकलन कर पाएंगे और ये आप जान पाएंगे कि आगामी exam को देखते हुए आपकी तैयारी किस स्तर की हुई है। तो जो लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं, करना चाहते हैं वो इसे ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल ये हिंदी भाषा में उपलब्ध है, ठीक है। BPSC maker ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहां पर जाकर इसे ज्वाइन कर सकते हैं। हम चलेंगे आज के इस वीडियो के दसवें प्रश्न पे। ये प्रश्न है कि हाल ही में बांग्लादेश का पहला पेशेवर अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी टूर्नामेंट मई 2022 में किस शहर में आयोजित किया गया? तो बांग्लादेश का पहला पेशेवर अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी टूर्नामेंट मई 2022 में राजधानी ढाका में आयोजित किया गया। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको बता दूं कि हाल ही में बांग्लादेश का पहला पेशेवर अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी टूर्नामेंट राजधानी ढाका में आयोजित किया गया और यह एक दिवसीय कार्यक्रम था और इस प्रतियोगिता में कुल चौदह मुक्केबाजों ने हिस्सा लिया था। और ये चौदह मुक्केबाजों में अगर हम बात करें तो ग्यारह बांग्लादेश के थे, दो नेपाल के और एक भारत के मुक्केबाज शामिल थे। तो कुल मिलाकर आपको ध्यान रखना चौदह मुक्केबाज इसमें शामिल थे।
अगला है ग्यारहवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने हाल ही में यूएई टी ट्वेंटी लीग में फ्रेंचाइजी हासिल की है? तो राइट आंसर होगा अडानी ग्रुप, अर्थात ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा। आपको बता दूं कि हाल ही में अडानी ग्रुप ने संयुक्त अरब अमीरात के शीर्ष यूएई टी ट्वेंटी लीग में फ्रेंचाइजी हासिल की है। हमारा अगला पॉइंट है कि यूएई टी ट्वेंटी लीग, जिसे कि अमीरात क्रिकेट बोर्ड द्वारा लाइसेंस प्राप्त है, यह आईपीएल अर्थात इंडियन प्रीमियर लीग की तरह ही एक वार्षिक आयोजन है और ये टूर्नामेंट छह फ्रेंचाइजी या फिर इस टूर्नामेंट में छह फ्रेंचाइजी टीमें शामिल होती है। दरअसल हम बात करें आईपीएल की, तो आईपीएल में अब मतलब इस वर्ष से पहले यानी कि पंद्रहवां संस्करण जो 2022 में आयोजित हुआ है, इससे पहले आईपीएल में आठ टीमें शामिल होती थी, लेकिन इस वर्ष दो नई टीमें शामिल हुई है, जिस वजह से अब आईपीएल में दस टीमें शामिल है। जबकि हम बात करें यहाँ पर यूएई टी ट्वेंटी लीग की, तो इसमें छः फ्रेंचाइजी टीमें शामिल होती हैं। इस तरह की चीज़ें यहाँ से आपको ध्यान रखना। यहाँ पर जो भी फ्रेंचाइजी हासिल की है यूएई टी ट्वेंटी लीग में, ये अडानी ग्रुप के द्वारा इसमें फ्रेंचाइजी हासिल किया गया है, तो ये यहाँ से ध्यान रखिए। अगला होगा हमारा बारहवां प्रश्न। ये प्रश्न के हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भारत के किस राज्य में अपना पहला क्षेत्रीय कार्यालय खोलने की घोषणा की है? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गुजरात में अपना पहला कह सकते हैं क्षेत्रीय कार्यालय खोलने की घोषणा भी हाल ही में किया गया। किसके द्वारा? न्यू डेवलपमेंट बैंक के द्वारा। तो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गुजरात। आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं कि हमने bpsc और कह सकते हैं बिहार के अन्य प्रतियोगी परीक्षाएं, खास करके प्रारंभिक परीक्षाओं के प्रश्नों का संकलन इस पीडीएफ में किया है। ये हिंदी और अंग्रेजी अर्थात ये Bilingual उपलब्ध है, दोनों भाषाओं के लोग इसे ज्वाइन मतलब कह सकते हैं डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। विगत अट्ठाईस वर्षों से बिहार में जितनी परीक्षाएं आयोजित हुई है उन सारे प्रश्नों को यहाँ पर जो मोस्ट रिपीटेड प्रश्न है उसे हमने इसमें सम्मिलित किया है। ये वन लाइनर फॉर्मेट में है। यहाँ पर आपको पच्चीस सौ से अधिक प्रश्नों का संकलन देखने को मिल रहा है। यहाँ से आप एक आइडिया ले सकते हैं कि प्रीवियस वर्षों में किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं। यहाँ पर आपको एक चीज़ ये भी ध्यान रखना पड़ेगा, भले ही पहले के समय में प्रश्न थोड़े से आसान पूछे जाते थे और अभी के समय में कुछ कठिन प्रश्न पूछे जाते हैं, तो दोनों का यहाँ पर सम्मिश्रण, सम्मिश्रण आपको देखने को मिलेगा। आसान और कठिन दोनों प्रश्नों को इसमें डाला गया है, जो कि इंपॉर्टेंट है। इसके पढ़, इसे पढ़कर अपनी तैयारी को एक नई दिशा दे सकते हैं और ये आप जान पाएंगे कि किस प्रकार से आपको तैयारी करना है। अब यहाँ पर हम चल रहे हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न कि हाल ही में ब्राजील में आयोजित चौबीसवें ग्रीष्मकालीन डेफलिम्पिक्स 2021 की बैडमिंटन प्रतियोगिता में हाजीपुर बिहार के किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? कंप्लीट जानकारी यहाँ पर हमने आपको दिया है, बतलाइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। आप चाहें तो यहाँ पर विस्तार पूर्वक कमेंट बॉक्स में सारी चीजों को लिख सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे next वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।